हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे section 194K of income tax act. 194K किसके लिए है? ये TDS on income from mutual fund units. Mutual fund unit से हमें जो इनकम मिलती है उस पर कितना TDS डिडक्ट होगा, उसकी ये 194K बात करता है। तो म्यूचुअल फंड से हमें दो इनकम प्राप्त होती है, एक तो डिविडेंड मिल सकता है और एक कैपिटल गेन। कैपिटल गेन पर कोई TDS नहीं लगता है, डिविडेंड मिल रहा है। अगर पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का डिविडेंड है तो क्या होगा, TDS डिडक्ट करना होगा। TDS कौन डिडक्ट करेगा? Mutual fund, mutual fund administrator या स्पेसिफाइड कंपनी। जो कंपनी है वो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, तो अगर पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का डिविडेंड है एक यूनिट होल्डर को, एक शेयर होल्डर को, तो वो क्या करेंगे, डिविडेंड पर TDS डिडक्ट करेंगे। और पे ही कौन है, अगर पे किसको हो रहा है डिविडेंड, अगर रेजिडेंट को पे हो रहा है तो ये सेक्शन एप्लीकेबल होगा, नॉन रेजिडेंट पर ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा। नॉन रेजिडेंट के लिए सेपरेट सेक्शन है, कौन सा है, 195। अब जो रेजिडेंट है उस पर ये सेक्शन एप्लीकेबल हो रहा है तो उस पर कितना TDS लगेगा। अगर पैन सबमिट किया है तो 10%, और नॉर्मली जब पैन नहीं होता है तो कितना लगता है, 20%। ठीक है जी। टाइम ऑफ डिडक्शन, कब डिडक्ट करना पड़ेगा हमें ये, क्रेडिट और पेमेंट जो भी पहले होगा। या कंपनी ने क्या किया, म्यूचुअल फंड होल्डर यूनिट ने क्या किया कि क्रेडिट कर दिया, पेमेंट बाद में कर रहे हैं, तो जब क्रेडिट कर लिया अपनी बुक्स में तो तभी क्या हो जाएगा, डिडक्ट करना पड़ेगा। या पेमेंट कर रहे हैं पहले, क्रेडिट बाद में कर रहे हैं, तो जो भी दोनों में से पहले होगा उस टाइम पे क्या करना है, डिडक्ट करना है और डिपॉजिट कराना है गवर्नमेंट के पास। TDS रिटर्न फॉर्म 26Q के थ्रू फाइल होगी। TDS सर्टिफिकेट जो शेयर होल्डर है, यूनिट होल्डर है, उसको किस में मिलेगा, फॉर्म 16A और फॉर्म 26AS में भी शो करेगा जो TDS डिडक्ट हुआ है, वो हम अपनी आईटीआर फाइल करते टाइम क्लेम कर सकते हैं। Like and subscribe for more updates. Thank you so much. Okay ji.